Hello everyone and welcome back to another video. तो फ्रेंड्स, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको एक्सेंचर की एक फ्रेशर जॉब के बारे में बताया था। तो अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो उसे जरूर देखना एंड इस जॉब के लिए जरूर अप्लाई करना। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनीज के लिंक मिलेंगे, अगर आपने उनके लिए अप्लाई नहीं किया है तो उनके लिए भी जरूर अप्लाई करना। काफ़ी लिंक अभी भी एक्टिव हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक न्यू फ्रेशर जॉब के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी नोटिफिकेशन डेल टेक्नोलॉजी की तरफ से आई है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बताऊंगा आपके यहाँ पे जॉब में क्या जॉब होने वाला है, क्या जॉब लोकेशन होने वाली है, कौन कौन इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको इस चैनल पर इस तरह latest jobs, internship and free courses with certificate की वीडियोस मिलती रहती हैं। तो चलिए बात करते हैं डेल की जॉब के बारे में। तो उसके लिए आपको jobs dot Dell dot com की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको बताया कि आपका यहाँ पे इस जॉब में जो जॉब रोल होने वाला है वो आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंजीनियर का होने वाला है एंड जो जॉब लोकेशन होने वाली है वो आपकी बैंगलोर की होने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं जॉब के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपने B E, B Tech, M E, M Tech, B C A, M C A, B Voc, B S C, M S C की है कंप्यूटर साइंस या I T की फील्ड से, तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात करें आपको यहाँ पे इस जॉब में क्या काम करना होगा, तो आपको यहाँ पे develop, test and integrate code for new and existing software का काम करना होगा। एंड आपको यहाँ पे ट्रबल शूटिंग का काम भी करना होगा इस जॉब में। बेसिकली आपको यहाँ पे इस जॉब में जो भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के जितने भी फेजेस होते हैं, like requirement analysing, defining, designing, development, testing, deployment, इन्हीं सब फेजेस पर आपको यहाँ पे काम करना होगा इस जॉब में। तो आप अप्लाई करने से पहले इन सारे पॉइंट्स को एक बार जरूर रीड कर लेना। एंड नीचे आपको यहाँ पे इन्होंने कुछ स्किल्स भी मेंशन करी हैं जो कि आपके पास होनी चाहिए जॉब में अप्लाई करने के लिए। तो आपको यहाँ पे इस जॉब में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, like C, C plus plus, Java, Python, ये सब लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। एंड आपको operating system like Window, Mac, Linux and database की भी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपको डिबगिंग करना भी आना चाहिए। आपकी गुड अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की। साथ ही आपको सर्वर, स्टोरेज, नेटवर्किंग का काम भी आना चाहिए। और आपको लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की भी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। आपको user application and data security की भी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपके अंदर strong analytical, debugging, research and problem solving skill भी होनी चाहिए। साथ ही आपको developing micro services, developing desktop application using C plus plus, Electron J S, H T M L, C S S, JavaScript, Node J S, React J S, इन सब की भी नॉलेज होनी चाहिए। एंड आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होने चाहिए। एंड आपको एप्लीकेशन बिल्ड करना आना चाहिए using React JS, Redux JS and Express JS के साथ। एंड आपको RESTful API, JavaScript unit testing framework, database management and UI UX की भी नॉलेज होनी चाहिए। तो अगर आपके पास ये सारी स्किल्स हैं जो भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन करी हैं तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस जॉब में अप्लाई करने के लिए आपको यहीं पे ऊपर अप्लाई नाउ का एक बटन देखने के लिए मिलेगा। तो जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे स्किप this step पे क्लिक करना है। तो जैसे आप स्किप this step पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का साइन इन फॉर्म आएगा। तो अगर आपका my work day jobs dot com पर अकाउंट है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं। बट अगर आप न्यू यूजर हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अकाउंट बनाना होगा, नीचे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके। तो जैसे आप अकाउंट बना के लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ये चार ऑप्शंस आएंगे जॉब में अप्लाई करने के।
जिसमें सबसे पहला ऑप्शन है कि आप अपनी लास्ट एप्लीकेशन के थ्रू भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या आप अपने रिज्यूम के थ्रू भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एंड आप मैनुअली भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपका लिंक्डइन पे अकाउंट है तो आप उसके थ्रू भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप मैनुअली जॉब के लिए अप्लाई करना। तो जैसे आप अप्लाई मैनुअली पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपनी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन डालनी है, like name, email ID, phone number, address वगैरह। Then उसके बाद अगर आपने कोई जॉब या इंटर्नशिप की है तो आपको यहाँ पे उसका एक्सपीरियंस डालना है। Then इसके बाद आपसे यहाँ पे कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनके आंसर्स देने हैं। Then इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। एंड फॉर्म फिल होने के बाद आपको यहाँ पे एक सबमिट बटन देखने के लिए मिलेगा। तो जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन जॉब के लिए सबमिट हो जाएगी। एंड आगे का जो भी प्रोसेस होगा लाइक इंटरव्यू वगैरह, वो आपको आपकी मेल के थ्रू बता दिया जाएगा। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको इस जॉब में अप्लाई करने में कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करें, एंड टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.